नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं e rickshaw loans के बारे में। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप bank of india या अन्य किसी भी बैंक से e rickshaw loan kaise le सकते हैं, क्या-क्या फॉर्मेलिटीज़ हैं, क्या डॉक्यूमेंटेशन है, interest rate क्या है, रीपेमेंट पीरियड कितना है, मोराटोरियम पीरियड कितना है, क्या security है, क्या margin है और कितने चार्जेस हैं। दोस्तों हम commercial vehicle loans पे ऑलरेडी काफ़ी सारे वीडियोस बना चुके हैं। उसके अलावा personal vehicle loan, house loan या किसी भी तरह के लोन के लिए आपको हमारे चैनल पे वीडियोस मिल जाएंगे, जिनका लिंक आपको ऊपर आई बटन में या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। मैं हूं आपका दोस्त रोहित, स्वागत करता हूं आप सबका techie pandit में और जुड़े रहिए हमारे साथ और भी ऐसे इंफॉर्मेशनल वीडियोस के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों इस लोन स्कीम का पर्पस क्या रहेगा, आप नया e rickshaw ले सकते हैं और उसके बाद आप वन टाइम जो आपकी बैटरी रिप्लेसमेंट है उसके लिए भी आपको फाइनेंस दिया जाएगा। और इसका eligibility criteria क्या है, मतलब कौन-कौन ऐसे लोग हैं जो e rickshaw के लिए लोन ले सकते हैं। इसमें कोई भी इंडिविजुअल हो, इंडिविजुअल जैसे कि आप या मैं, या कोई ट्रांसपोर्ट ऑपरेटर हो, कोई पार्टनरशिप फर्म हो या कोई प्रोप्राइटरशिप फर्म हो, तो किसी भी तरह की एंटिटी इसमें लोन ले सकती है, चाहे वो सिंगल आदमी है चाहे वो फर्म है। जो भी इस लोन को लेना चाहते हैं वो या तो ट्रांसपोर्ट बिजनेस में ऑलरेडी एंगेज होना चाहिए या फिर वो इस बिजनेस को स्टार्ट करना चाहते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, जो बोरोअर है, जो लोन लेना चाहता है, उसके पास एक परमिट होना चाहिए, अप्रोप्रिएट अथॉरिटी से दिया गया कोई परमिट होना चाहिए। अगर आपको e rickshaw चलाना है तो आपके पास e rickshaw का परमिट होना चाहिए। उसके अलावा डॉक्यूमेंट्स, डॉक्यूमेंट्स सबसे पहले तो एक परफॉर्मा इनवॉइस होता है, जो आपको परफॉर्मा देता है वो कंपनी देती है, जहाँ से आप e rickshaw खरीदेंगे वो एक परफॉर्मा बना के देंगे कि e rickshaw की कीमत कितनी है, उसके जो कॉस्ट होगी वो उस पर लिख के देगा। उसके अलावा दो साल की बैलेंस शीट, अगर आप बिज़नेस में हैं तो आपके बिज़नेस की दो साल की बैलेंस शीट चाहिए होगी।
प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट चाहिए होगी, और अगर आप इंडिविजुअल हैं तो आपकी इनकम टैक्स रिटर्न्स चाहिए होंगी। बैंक स्टेटमेंट चाहिए होगा लास्ट छः महीने का, जिस भी बैंक में आपका अभी बैंकिंग चल रही है। और अगर आपके पास ऑलरेडी कोई व्हीकल्स हैं तो उनका भी डिटेल आपको देनी होगी। उसके अलावा सबसे मेन जो है वो है केवाईसी डॉक्यूमेंट्स। तो आपके केवाईसी डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे। केवाईसी डॉक्यूमेंट में आपका आईडी प्रूफ, जैसे कि पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, लेकिन पैन कार्ड जो है वो मैंडेटरी है। पैन कार्ड से ही आपका स्कोर देखा जाएगा। और ड्राइविंग लाइसेंस भी इसके लिए चाहिए होगा। अगर आप खुद चलाना चाहते हो e rickshaw को तो आपका अपना ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए, और अगर आप किसी ड्राइवर को एंगेज कर रहे हैं तो उसका ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए होगा। उसके अलावा रेजिडेंस प्रूफ, आपके घर का एड्रेस प्रूफ जो होता है वो पासपोर्ट की कॉपी भी हो सकती है, बैंक की कॉपी हो सकती है, गैस कनेक्शन का बिल हो सकता है, पानी कनेक्शन का बिल हो सकता है, या कोई भी वैलिड एड्रेस प्रूफ। उसके अलावा लोन अमाउंट जो मैक्सिमम सबसे ज़्यादा, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा जो आपको लोन दिया जाएगा वो पाँच लाख रुपए है। पाँच लाख से ज़्यादा इस स्कीम में नहीं मिल सकता। और एक टाइम पे आप एक ही e rickshaw ले सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप एक साथ दो e rickshaw फाइनेंस करवाएंगे, पहले आपको एक लेना होगा, उसके कुछ टाइम बाद आप दूसरा भी ले सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम एक टाइम पे आप एक ले सकते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा जो लोन इस स्कीम में आपको दिया जाएगा वो पाँच लाख है। पाँच लाख से ज़्यादा इस स्कीम में नहीं दिया जाएगा। और जो e rickshaw आप ले रहे हैं उसकी कीमत का 85% यानी कि पचासी परसेंट आपकी इनवॉइस कॉस्ट का। आपकी इनवॉइस कॉस्ट होती है जो आपको कंपनी इनवॉइस देती है कि ये e rickshaw इतने का है, उसमें खाली e rickshaw की कीमत लिखी होती है, उसका पचासी परसेंट ले सकते हैं, या 80 परसेंट ऑन रोड प्राइस का, e rickshaw का ऑन रोड जितनी कीमत पड़ रही है उसमें उसका इंश्योरेंस हो सकता है, रजिस्ट्रेशन हो सकता है, ये सब मिला के अगर आप लेंगे तो आपको अस्सी परसेंट अस्सी परसेंट मिलेगा। अगर आप खाली इनवॉइस कॉस्ट पे जितने का बिल है उसका कंपनी दे रही है उस पर लेंगे तो आपको पचासी परसेंट। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपकी रिक्शा की कीमत है एक लाख रुपया, तो सीधा हिसाब है आपको पचासी हज़ार रुपया, एटी फाइव थाउजेंड जो है वो लोन मिल जाएगा और पंद्रह हज़ार आपको खुद से देना होगा। उसके अलावा जो बाकी खर्चे हैं वो आपको खुद से करने होंगे, जैसे कि इंश्योरेंस हो गया, रजिस्ट्रेशन हो गया। लेकिन अगर आप सारी कीमत को मिलाना चाहते हैं, जैसे इंश्योरेंस, रजिस्ट्रेशन और गाड़ी की कीमत, तो उस केस में आपको अस्सी परसेंट मिलेगा। ये सब मिला के भी अगर आपका एक लाख रुपया बनता है तो उस केस में आपको अस्सी हज़ार ही मिलेगा। तो ये आपकी अपनी चॉइस है।
और एक और चीज़, टोटल नंबर ऑफ़ रिक्शास, अगर आप फाइनेंस एक आज ले रहे हैं, एक कल ले रहे हैं, थोड़े दिनों बाद ले रहे हैं, तो टोटल नंबर ऑफ़ रिक्शास जो इस स्कीम में आपको दिए जाएंगे at any point of time, किसी भी समय तीन से ज़्यादा नहीं हो सकते, तीन से ज़्यादा नहीं हो सकते, मैक्सिमम तीन ही मिलेंगे। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है ये चेंज होते रहते हैं। जो प्रेजेंट रेट है वो आपकी स्क्रीन पे है, M C L R plus point five पहली गाड़ी के लिए, दूसरी गाड़ी के लिए आधा परसेंट और बढ़ जाएगा। और बैटरी रिप्लेसमेंट के लिए अगर आप ले रहे हैं तो डेढ़ परसेंट बढ़ जाएगा। तो बैटरी रिप्लेसमेंट की थोड़ा सा इंटरेस्ट ज़्यादा है क्योंकि ये कम कीमत की बैटरी होती है। तो एम सी एल आर में आप प्लस कर लीजिए पॉइंट फाइव परसेंट, तो इसका एग्जैक्ट रेट जो है वो आपको मिल जाएगा। आप बैंक से भी कंफर्म करवा सकते हैं, वेबसाइट पे भी चेक कर सकते हैं। इन केस अगर किसी को नहीं क्लियर होगा तो मैं इसको पर्सनली वो आप मुझे सॉरी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट ये चेंज होते रहते हैं, ये फिक्स नहीं है, आज ये हैं कल कुछ और हो सकते हैं। तो ये आप प्लीज़ जब भी लोन लेना चाहें तो आप उस टाइम पे कंफर्म कर लें जिस भी बैंक से आप लोन लेना चाहते हैं। अब रही बात margin की, तो margin जैसे कि आपको बताया कि पचासी परसेंट अगर बैंक फाइनेंस करेगा तो पंद्रह परसेंट आपको खुद से देना है, तो वही आपका margin होगा। जो आप खुद से पैसा लगाते हैं अपनी गाड़ी के लिए वो आपका margin होता है। और बैटरी रिप्लेसमेंट के लिए जो आप बैटरी एक साल के बाद आपको बैटरी रिप्लेसमेंट आप करवाएंगे, उसका उस केस में जो होगा आपको पचहत्तर परसेंट कीमत दी जाएगी। बैटरी के लिए बैंक पचहत्तर परसेंट देगा, गाड़ी के लिए पचासी परसेंट दे रहा है और बैटरी के लिए पचहत्तर परसेंट देगा। और उस केस में आपका ऑटोमेटिकली margin जो है पच्चीस पच्चीस परसेंट हो गया। अगर दस हज़ार की बैटरी है तो पचहत्तर सौ बैंक देगा और पच्चीस सौ आपको खुद से देना होगा। और बैटरी की और गाड़ी की कीमत मिला के मैक्सिमम लिमिट से क्रॉस नहीं होना चाहिए, जो कि पाँच लाख रुपए है, उससे क्रॉस नहीं होना चाहिए, उसके अंदर ही आपको सब कुछ लेना होगा। रीपेमेंट पीरियड, तो इस लोन को चुकाने के लिए जो पीरियड रखा गया है वो मैक्सिमम 48 मंथ्स, यानी कि 48 महीने, 48 ई एम आई में आपको ये लोन चुकाना होगा। इंक्लूडिंग, इसी के अंदर इंक्लूड किया गया आपको एक महीने का मॉरेटोरियम भी दिया जाएगा। मॉरेटोरियम वह पीरियड होता है जिसमें आपको इंस्टॉलमेंट नहीं पे करनी होती है, सिर्फ एक इंटरेस्ट अमाउंट पे करना होता है, खाली इंटरेस्ट पे करना होता है, प्रिंसिपल आपको नहीं चुकाना है, पूरी ईएमआई आपको पे नहीं करनी है। तो एक महीने की आपको छूट दी जा रही है। और बैटरी परचेज करने के लिए, यानी बैटरी की रीपेमेंट करने के लिए, जो बैटरी के लिए आपको लोन दिया जाएगा वो आपको 18 महीने में ख़त्म करना होगा, इंक्लूडिंग एक महीने का मॉरेटोरियम इसमें भी है, उसको मिला के 18 महीने में आपने इस लोन को रीपे करना है।
और हाँ, बैटरी के जो 18 महीने हैं वो इतना, वो उसी लोन के पीरियड के अंदर अंदर ही ख़त्म होने चाहिए। ऐसा नहीं है आपका लोन ख़त्म हो गया तो आप बैटरी के लिए रिपेमेंट रिप्लेसमेंट ले रहे हैं, ऐसा नहीं है। तो उसी पीरियड के अंदर अंदर आपको बैटरी रिप्लेस करानी है और 18 महीने में आपको बैटरी की किस्तें चुकानी है और एक महीने का मॉरेटोरियम इसमें भी आपको दिया जा रहा है। तो security की बात करेंगे तो security आपकी जो व्हीकल होगा, आपका जो e rickshaw होगा वो हाइपोथिकेटेड रहेगा। बैंक के पास एक तरह से अगर आप लेमैन लैंग्वेज में ले तो वो गिरवी रहेगा एक तरह से। जब तक कि आप लोन चुका नहीं देते तब तक आपके जो सर्टिफिकेट होगा, रजिस्ट्रेशन होगी, उस पर बैंक का नाम रहेगा, वो हटेगा तब जब आप लोन चुका देंगे। तो उसके अलावा कोई security इसमें गवर्नमेंट security है, C G C G T M S C guarantee दी जाएगी गवर्नमेंट द्वारा और उसकी आपको एक फ़ी पे करनी होगी, तो वही गारंटी है। सर्विस चार्जेस, तो सर्विस चार्जेस जो हैं वो वेरी करते हैं। अगर आप पहली गाड़ी लेने जा रहे हैं तो एक हज़ार रुपया चार्जेस आपको पे करने होंगे। उसके बाद आप जो भी गाड़ी लेंगे दो हज़ार रुपया सर्विस चार्जेस। फर्स्ट गाड़ी पे एक हज़ार, दूसरी गाड़ी लेंगे दो हज़ार, तीसरी गाड़ी लेंगे दो हज़ार। बैटरी जब रिप्लेस कराएंगे तो बैटरी के चार्जेस भी आपको देने होंगे, वो है पाँच सौ रुपया। अदर देन ये इंटरेस्ट के अलावा आपको जो चार्जेस बेयर करने पड़ते हैं। तो ये चार्जेस जो हैं ये आपके डॉक्यूमेंटेशन चार्जेस मिला के, प्रोसेसिंग चार्जेस मिला के, इंस्पेक्शन चार्जेस मिला के, ये सब टोटल चार्जेस हैं। मे बी थोड़ा सा वेरी कर सकते हैं ये, कई बार तो इन पे छूट भी होती है। और जो चार्जेस हैं इसके अलावा कई स्टेट्स जो हैं अपने अलग से स्टैम्प ड्यूटी लेती हैं, वो भी अगर हो सकती है, अगर होगी तो आपको पे करनी पड़ेगी। तो ये बहुत ही अच्छी स्कीम है e rickshaw लेने वालों के लिए। जैसे कि आपको बता दिया मैक्सिमम आपको पाँच लाख दिया जाएगा। एक बार फिर से हल्का सा रिकैप ले लेते हैं। आप e rickshaw लेने के लिए लोन ले सकते हैं। आप कोई इंडिविजुअल हैं या आप फर्म हैं, किसी भी तरीके के अगर आप ट्रांसपोर्ट बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो, या आप ऑलरेडी बिजनेस कर रहे हैं तो आप e rickshaw ले सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स में आपको केवाईसी प्रूफ चाहिए, address proof, ID proof, proforma invoice. उसके अलावा पाँच लाख मैक्सिमम लोन दिया जाएगा। 85% तक उसकी कीमत का 85% दिया जाएगा e rickshaw के, या पाँच लाख, उनमें से जो कम होगा वही दिया जाएगा, या 85% या पाँच लाख, जो कम होगा वही दिया जाएगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है सब्जेक्ट टू चेंज होते हैं।
margin आपका पंद्रह परसेंट रहेगा। बैटरी खरीदने के लिए आपको पचहत्तर परसेंट दिया जाएगा। जितने की अगर आपकी बैटरी होगी, एक साल बाद जब बैटरी चेंज करवाएंगे तो उसका पचहत्तर परसेंट आपको देना पड़ेगा। पचहत्तर परसेंट बैंक देगा और ट्वेंटी फाइव परसेंट आप खुद से डालेंगे। रीपेमेंट जो होगा, लोन जो चुकाना है आपने फोर्टी एट मंथ्स में चुकाना होगा। एक महीने का मोरेटोरियम मिलेगा, फोर्टी एट मंथ्स यानी कि चार साल में आपको लोन रिपे करना है। और बैटरी का लोन जो होगा वो अठारह महीने में आपको चुकाना होगा। security के लिए आपका व्हीकल जो है वो हाइपोथिकेट रहेगा। और ये चार्जेस आपकी स्क्रीन पे अभी डिस्प्ले हो रहे हैं। तो ये था e rickshaw loan स्कीम। तो ये लोन स्कीम खाली bank of india की नहीं है, ये आप किसी भी बैंक पे अप्लाई कर सकते हैं और आप लोन ले सकते हैं। ये डॉक्यूमेंटेशन और ये फॉर्मेलिटीज़ अगर आप पूरी करते हैं तो आप किसी भी बैंक से लोन ले सकते हैं। स्लाइटली थोड़ा बहुत चार्जेस ऊपर नीचे हो सकते हैं, interest rate ऊपर नीचे हो सकता है। बाकी ऑलमोस्ट अगर आप जाएंगे तो पब्लिक सेक्टर बैंक्स में ऑलमोस्ट सबका सेम होगा। इनकेस फिर भी अगर आपको कोई डाउट है, क्वेरीज हैं, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो, प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.